Everyone, I am Dileep Kumar. Today uh, we will learn about the evolution of the nervous system. आज हम सीखेंगे कि nervous system क्या है और किस तरीके से एवोल्यूशन nervous system में हुई है। Nervous system जानदारों में अमूमन दो अकसाम के होते हैं, एक Diffused Nervous System और दूसरा होता है Centralized Nervous System. सबसे पहले डिस्कस करते हैं Diffused Nervous System कि Diffused Nervous System क्या है। Diffused Nervous System में न्यूरॉन्स पूरी body में एक जाल के मानंद फैले हुए होते हैं और इनमें जो transmission है इम्पल्स की वो स्लो होती है, क्योंकि इसमें सिनेप्स बनते हैं। इम्पल्स इलेक्ट्रोकेमिकल मैसेजेस पूरी body में फैलते हैं क्योंकि इसमें न्यूरॉन्स डिफ्यूज पूरी body में होते हैं। Diffused Nervous System कहाँ पाया जाता है? Diffused Nervous System Echinoderms के जानदारों में और cnidarian के जानदारों में, ये दोनों फाइलम हैं, में पाया जाता है। अगर cnidarian की बात करेंगे तो इसमें एग्जाम्पल हाइड्रा है। हाइड्रा में Diffused Nervous System पाया जाता है और इनमें जो सिमेट्री होती है, इन जानदारों में सिमेट्री रेडियल सिमेट्री होती है। रेडियल सिमेट्री क्या है? अगर एक body को डिवाइड किया जाए और वो body दो इक्वल हॉल में डिवाइड ना हो तो इसको हम रेडियल सिमेट्री कहेंगे। अगर एक तरबूज लें आप और उसको सेंटर में से काटें और जितने भी हिस्सों में काटें फाकियों की साइज़ जो है एक जैसी हो, तो ऐसी सिमेट्री को हम रेडियल सिमेट्री कहेंगे। और इन जानदारों को अगर बीच में से हम काटेंगे तो इनके मोर देन टू हॉल्स बनेंगे, तो इसको रेडियल सिमेट्री कहेंगे। दूसरी बात कि Diffused Nervous System में anterior और posterior ओपनिंग्स नहीं होती है। अगर आप हाइड्रा को देखेंगे तो इसमें न्यूरॉन्स network की तरह पूरी body में फैले हुए हैं। अगर आप इसमें देखेंगे तो कुछ यूं network की तरह पूरी body में न्यूरॉन्स आपको नज़र आएंगे, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी। अगर एक स्ट्रॉन्ग स्टिमुलाई और परसिस्टेंट स्टिमुलाई हो तो इसकी body मूव करेगी towards the prey, whole body catch करेगी प्रे को, शिकार को, और ये टेंटेकल्स और इसकी पूरी body जो है शिकार को कैच करने के लिए मूव करेगी। आगे हम देखते हैं Centralized Nervous System को।
अगर हम Centralized Nervous System को देखेंगे तो Centralized Nervous System bilateral symmetrical जानदारों में पाया जाता है, जिनमें anterior और posterior ओपनिंग्स मौजूद होती है, एंड्स मौजूद होते हैं, जैसे कि हम, और फ्लैटवर्म जैसे कि प्लेनेरिया में भी सेंट्रल Nervous System मौजूद होता है। तो अगर प्लेनेरिया की बात करें तो इसमें brain से दो cord like nerve arise होती हैं जो कि longitudinally throughout the body होती हैं और लेडर शेप होती हैं। अगर आप इसको देखेंगे, फॉर एग्जांपल brain है, यहाँ से एक लाइन ये जा रही है, एक लाइन ये जा रही है, ये दो, दो आपको नज़र आ रही हैं नर्व्स जो कि पूरी body में फैली हुई हैं और इनमें ये ट्रांसवर्स जो है नर्व्स भी मौजूद हैं। तो इनमें ये Centralized Nervous System है, सेंटर, ये कोई भी डिफ्यूज सिस्टम यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा। अगर हम हमारी बात करेंगे तो ये brain और ये जो स्पाइनल कॉर्ड है इसको हम कहेंगे कि हमारी body में भी Centralized Nervous System मौजूद है। अगर अवे फ्रॉम the body देखेंगे तो वाइट्स नर्व्स आपको यहाँ भी नज़र आ रही हैं जो कि पूरी body में फैली हुई होती हैं। इनको पेरिफेरल Nervous System कहते हैं। तो central nervous system, peripheral nervous system, human brain के बारे में हम हमारे।